नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं जीडीएस ऑफिशियल ग्रामीण डाक सेवक और डाक विभाग का सबसे भरोसेमंद चैनल। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से फ्री में सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे फ्री में सारी ब्रेकिंग न्यूज़ और अपडेट्स हम आपके लिए हर रोज़ लाते हैं। बड़ी खबर आपको बता दें, कांग्रेस जो है आज अपना घोषणा पत्र जारी करने जा रहा है। ग्रामीण डाक सेवकों की बहुत सारी उम्मीदें हैं इससे, क्यों? क्योंकि ग्रामीण डाक सेवकों की बड़ी बड़ी यूनियन ने इस जो घोषणा पत्र है उसमें ग्रामीण डाक सेवकों की व्यथा, उनके जो प्रॉब्लम्स है परमानेंट होने की बात को सामने रखा है। खुद जाके दिया है जो ज्ञापन पत्र था घोषणा पत्र में शामिल करने के लिए कई सारे कांग्रेस के नेताओं से बात हुई है। तो आपको बता दें, कुछ दिनों पहले जब कांग्रेस अपना घोषणा पत्र बना रहा था तो वो सभी से कह रहा था हमारी वेबसाइट में आप अपना जो है प्रॉब्लम लिखिए या फिर हमें ज्ञापन दीजिए। तो इसी तरह यूनियन ने और सभी ग्रामीण डाक सेवकों ने भी इनको जो है वेबसाइट में भी दिया है, ज्ञापन भी दिया है, अलग अलग मंत्रियों से बात भी की है। तो आज जो है घोषणा पत्र कुछ देर बाद जब जारी होगा तो काफ़ी उम्मीदें होंगी। लेकिन दोस्तों ये जो घोषणा पत्र यहाँ पे दिए गए हैं, कई सारे बड़े वादे यहाँ पे किए गए हैं, जैसे कर्ज माफ़ी का आ, किसानों का जो होता है वो वो किया गया है। फिर फसल का लाभकारी मूल्य दिलाने का भरोसा किया गया है। आ, हर नागरिक के स्वास्थ्य की गारंटी का जो है कानूनी अधिकार का वादा किया गया है। इसी तरह से कई बड़े बड़े वादे किए गए हैं। और यहाँ पे न्याय जो है सबसे बड़ा जो स्कीम वो लेके आ रही है, जिसमें सेवेंटी टू थाउजेंड पर ईयर देने जा रहे हैं। कई सारे वादे किए हैं, लेकिन अभी जो है ग्रामीण डाक सेवकों की बात इस रिपोर्ट में आप नहीं देख पाएंगे। और ये जो है अभी इलेक्शन के पहले आपको पता है तमाम जितने भी नेता है उनका काम होता है वादा करना और इसके बाद भूल जाना। तो यहाँ पे आपको बता दें, कांग्रेस सत्तर साल से राज कर रही है इंडिया में, अभी तक ग्रामीण डाक सेवकों को उन्होंने परमानेंट नहीं किया और मोदी गवर्नमेंट के केवल पाँच साल हुए हैं और कोई भी जो गवर्नमेंट है नहीं चाहेगा कि डायरेक्टली जीडीएस को जल्दी से परमानेंट करना उनके लिए जो है संभव है ही नहीं और ना ही आ, वो चाहेगा। लेकिन नामुमकिन नहीं है दोस्तों, नामुमकिन नहीं है, मुश्किल है, क्योंकि एक साथ तीन लाख लोगों को परमानेंट करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन ऐसे कुछ नियम हैं जो ला सकता है और कुछ चेंजेस कर सकता है रूल में, जिससे ग्रामीण डाक सेवक का एक मिनिमम वेज बन सके कम से कम अठारह हज़ार से बीस हज़ार का। तो दोस्तों इस पर सोचने की ज़रूरत है। और काज आज क्या होता है आ, उसके मांग पत्र जो कांग्रेस के मांग पत्र में आता है कि नहीं जीडीएस की मांग, इसको लेकर हम जल्द से जैसे ही जारी करते हैं लाइव जब भी आएंगे कांग्रेस तो हम आपको बता देंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।